मयंक एक मल्टी नेशनल कमपणी में ब्रांच मैनेजर की जॉब करता था. एक दिन मयंक को ओफिस से घर जाने के लिए लेट हो गया था. सर्दी की मौसम होने के कारण रात भी जल्दी हो गई थी. ठंड भी बहुत शुरू हो चुकी थी. रास्ते में चलते चलते मयंक को अच फिर से वही आवाज सुनाई दी. सामने देखो. जैसे ही मयंक ने सामने देखा तो उसे जमीन पर कुछ चमकती हुई चीज दिखाए दी. मयंक डौट के उस चीज के पास गया और देखा तो ये कोई साधारन चीज नहीं थी बलकि एक चमकता हुआ हीरा था. उसने वह हीरा अपने हाथ में लिया उसकी चमक देखकर मयंक की खुशी का पार ना रहा लेकिन मयंक को कहा पता था ये कोई साधारन है या नहीं बलकि एक मयावी हीरा है. अचानक उस हीरे में से आवाज आई अगर तुम्हें और हीरे चाहिए तो इस जमीन को खोदो इस जमीन के नीचे बहुत सारे हीरे है. मयंक खुश हो गया उसने उस हीरे को अपनी जेब में डाला और जमीन खोदना शुरू किया. करीबं दो फीट खोदा और काम करने के बाद अचानक मयंक डर के मारे चिलाने लगा. इसके कारण उसका संतुलन खो गया और जमीन पर गिर पढ़ा. क्योंक मैं तुम्हें कोई हानी नहीं पहुचागा. मैं तुम्हें बहुत सारे हीरे जवाहरा भी गूंगा. बस मेरी बात ध्यान से सुनो मैं जहां जाता हूँ वहां मेरे पीछे आओ. फिर वह सिर हवा में उड़ा और जंगल की ओर बढ़ने लगा. करीबन एक किलोमीटर चलने क के बाद वह सिर रुप गया. मैं तुम्हें एक आखरी काम करना है. उसके बाद मैं तुम्हें माला माल कर दूनगा. तुम्हें कहीं से भी एक लोटा खून लाना होगा. मयंख ने बोला एक लोटा खून. पर मैं एक लोटा खून कहा से लाऊंगा. उस सिर ने कहा चलो मेरे साथ. वो डरावना चहरा मयंख को साथ लेकर खोड़ी दूरी पे गया वहा उससे एक इनसान को जाते हुए देखा. वो सिर बोला उस इनसान को मार कर उसका खून ले आओ. मयंख दर गया और बोला नहीं नहीं यह मुझसे नहीं होगा. मैं यह नहीं कर शकता. अगर तुमने यह काम नहीं किया तो मैं तुझे बहुत बड़ी मुसीबत में दाल दूनगा फिर तुम्हारी पूरी जिंदगी नर्ख बन जाएगी. मयंख ने हाथ जोड़ कर उसे कहा, मुझे माफ कर दो अगर मैंने उसे मारा तो मुझे पुलिस गिरफतार कर देगी और मुझे जैल जाना पड़ेगा. उस सिर ने अपने तंत्र मंत्र की शक्ती से ए कर उस आदमी को मार डाला और उसका खून लेकर उस सिर के पास गया. वो सिर खून को देखकर बहुत खुश हुआ और बोला ये खून मेरे शरीर पे डाल दे. उस सिर के कहने पर मयंख ने खून को उसके शरीर पे डाल दिया. फिर कुछ ही देर में वो कटा हुआ सिर उस शर पीर पे जुल गया ये सब देखकर मयंत की हालत अब खराब होने लगी वो उस भूख को देखकर काफी डर गया जैसे ही वो भूख जिन्दा हुआ तो जोर जोर से हसने लगा और धरावनी आवाज में बोला तुमने बहुत बड़ी गलती कर दी कि तुम्हें मुझे फिर से ज बाज भी नहीं निकल रही थी वो अपने जान बचाने के लिए वहां से दोणा लेकिन उस भूख ने छलांग लगा कर मयंत को जमीन पे गिरा दिया और बोला मुझे बहुत भूख लगी है अब मैं तुम्हारा मास खाऊंगा जैसे ही उस भूख ने मास खाने के लिए आग मयंत ने पीछे मुख कर देखा तो एक अगोरी बाबा खड़े थे उस अगोरी बाबा ने कहा जब तुम उस आदमी को मार कर उसका खुन ले जा रहे थे तभी मैंने देख लिया था और समझ गया कि कुछ तो बुरा होने वाला है इसलिए मैं तुम्हारे पीछे पीछे यह तक चला आया और मैंने अपनी मंत्र की शक्ती से उस भूट को फिर से मार दिया अब तुम निशित होकर अपने घर जाओ अब तुम पर कोई खत्रा नहीं है आज भी मयंक उस बात को याद करता है तो उसकी रूव तक कावपने लगती है दोस्तों आपको ये कहानी कैसी दरूर दबाय धन्यवाग